हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का mere YouTube channel something new with gargi में। कैसे हैं आप सभी? अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि मैं इस चैनल पर बहुत सारे diy और craft idea share करती हूँ, जिससे आप अपने घर को बहुत ही लो बजट में सजा सकते हैं। तो अगर आप भी ऐसे ही कुछ diy खोज रहे हैं तो आप मेरे चैनल को चेकआउट कीजिए और पसंद आती हैं तो वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको भी मिल जाए। तो फिर ज़्यादा बातें ना करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। वैसे आज मैं कुछ नया नहीं बनाने वाली हूँ, बस पुरानी ही एक कुछ चीज़ों को मैं नया लुक देने वाली हूँ। मेरे पास ये शो पीस पड़ा था। I think आप में से बहुत सारे लोगों के पास ऐसा शो पीस ज़रूर होगा, क्योंकि एक टाइम पे बहुत ज़्यादा चले थे। तो मैंने इसी को लिया है, मैंने कुछ नया नहीं किया है, बस इसी को थोड़ा सा नया लुक देने की कोशिश की है। ये काफ़ी टाइम पहले लिया था तो थोड़ा सा निकल भी गया था, तो मैंने इसको फेविकॉल से इसको स्टिक कर लिया है और फिर सिंपल ब्लैक acrylic colour लेकर मैंने पूरी पेंटिंग को ब्लैक कर दिया है। मैं इसमें एक एंटीक लुक देना चाहती थी, इसलिए मैंने इसमें ब्लैक कलर किया है और फिर उसको ड्राई होने के लिए रख दिया था। जब ये ड्राई हो जाएगा तब हम इसमें आगे का काम करेंगे। मुझे ना ऐसी एंटीक चीज़ें बहुत पसंद है, उनको रिक्रिएट करना। ऐसी चीज़ें नहीं होती जो बहुत पुरानी लगती हैं, जैसे बहुत पुश्तैनी टाइम की हो, इस टाइप की। तो अगर आपको भी ऐसा पसंद है ना तो आप भी ऐसी चीज़ों को रिक्रिएट करिएगा। बस कुछ नहीं चाहिए होता है, ब्लैक कलर होना चाहिए और metallic colour होना चाहिए, उससे हम किसी भी चीज़ को ना एंटीक लुक दे सकते हैं। और सबसे ईजी होता है ये, घर भी बहुत सुंदर लगता है इसको डेकोरेट करने के बाद। ब्लैक कलर के ड्राई होने के बाद मैं इसमें गोल्डन metallic colour को यूज़ कर रही हूँ। इसके लिए मैंने स्पंज लिया था, जो मेरा होममेड स्पंज है, मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था कि मैंने कैसे बनाया था। उसको लिया था, लेकिन उसमें क्या है, मैंने पहले वीडियो के लिए उसमें सीमेंट का यूज़ किया था, तो सीमेंट उसमें लगा रह गया, तो उसने थोड़ा सा ख़राब कर दिया। तो मैंने फिंगर की हेल्प से इसको टैप टैप करना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद मैंने ब्रश लेकर इसको पूरे से अच्छे से इसको फैला दिया था। तो आप भी घरेलू जुगाड़ कर सकते हैं। बाद में गोल्डन कलर के साथ मैंने इसमें थोड़ा सा कॉपर कलर भी, जो कॉपर metallic colour होता है उसको भी थोड़ा सा यूज़ किया था, जिससे इसका जो लुक है ना वो थोड़ा और अच्छा आ रहा था। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप इसको कैसा लुक देना चाहते हैं। ये metallic colour आपको ईजीली अमेज़ोन पे मिल जाएंगे, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। ऐसे रीन्यू करने वाले जो diy होते हैं ना, ये बड़े मज़ेदार होते हैं, इनमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती और फटाफट बन भी जाते हैं, सिर्फ दो तीन कलर्स की हेल्प से ही बन जाते हैं। तो आप भी अपने पुराने सामानों में खंगालिए, कुछ ऐसा कोई प्रोडक्ट आपको भी मिल जाए जिसमें आप रीन्यू करके उसको डेकोरेशन के काम में ले सकें। ढूंढिए ढूंढिए, कुछ ना कुछ तो ऐसा मिल ही जाएगा जिसको आप रीन्यू करके आप डेकोरेशन के यूज़ में ले सकते हैं। तो कैसा लग रहा है इसका फाइनल लुक मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और आप भी इसे ट्राई करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।